हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। SSC CGL 2019 tier 3 हो चुका है, उसके अटेंडेंस के लिए आरटीआई लगाई गई थी, उसका रिप्लाई आया है। उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि कितने लोग अपीयर हुए टीयर 3 एग्जामिनेशन में। ठीक है, एलिजिबल तो डेढ़ one point two five lakh aspirants हैं। ठीक है, जो अपीयर हुए हैं काफ़ी कम लोग अपीयर हुए हैं टीयर 3 में। सो ओवरऑल जो टीयर 3 में अपीयर होगा उसी से चीज़ें कवर की जाएंगी। अगर आप टीयर 2 में अपीयर होते हो और टीयर 3 में अपीयर नहीं होते तो आपका स्कोर आगे काउंट नहीं किया जाएगा, उससे कुछ ज़्यादा फर्क फिर पड़ेगा नहीं। ठीक, साथ ही साथ नॉर्दर्न रीजन में काफ़ी लोगों को दिक्कत आ रही है कि साइट ढंग से काम नहीं कर रही। जिन लोगों का कल EXAM है या फिर 26 तारीख को स्किल टेस्ट है या फिर आगे कोई और EXAM है, तो नॉर्दर्न रीजन के वो admit card download नहीं कर पा रहे हैं। तो उसका सोल्यूशन क्या है, किस तरह से आप देखोगे तो आपको अपने admit card download कर पाओगे, वो चीज़ें मैं बताऊंगा। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आए। पूरी वीडियो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देखना, जिससे सारी चीज़ें क्लियर हो जाएँ। सबसे पहले तो अगर हम बात करें टोटल जो लोग अपीयर होने वाले हैं, रीजन वाइज आप देख सकते हो किस रीजन से कितने कितने लोग अपीयर हुए। तो ओवरऑल जो एलिजिबल थे वो थे आपके यहाँ पे एक लाख पच्चीस हज़ार टू सेवेंटी नाइन कैंडिडेट्स जो EXAM में दे सकते थे। अपीयर होने वाले कैंडिडेट्स यहाँ पे हैं 85655। तो टोटल परसेंटेज अटेंडेंस की बात करें सभी रीजन से आप देख सकते हो यहाँ पे टोटल हमारी 68.37 परसेंटेज अटेंडेंस रही, जिसमें वेस्टर्न रीजन की अटेंडेंस सबसे कम रही है। वेस्टर्न रीजन में बहुत कम लोग अपीयर हुए। और अगर मैं बात करूँ नॉर्दर्न रीजन में अटेंडेंस सबसे ज़्यादा रही है, 73.24% लोग अपीयर हुए हैं टीयर 3 एग्जामिनेशन में। ठीक, तो ओवरऑल अटेंडेंस इतनी है। तो यहाँ पे जो अब कंपटीशन रह गया है टीयर 2 का वो 85,655 लोगों के बीच में रह गया है टीयर 2 और टीयर 3 के अंदर। तो कुछ लोग पहले से ही हट चुके हैं अपने आप, 32% लोग पहले ही कम हो गए। अच्छा, अगर हम बात करें यहाँ पे रिगार्डिंग भी, मैंने आपको अपना दिखाया भी था cgl 2019 टीयर 1 में 187 या 188 नंबर थे कुछ 200 में से। तो मैंने टीयर 3 में मैं अपीयर नहीं हुआ हूँ। आई ब्रॉक द चेन, क्योंकि मुझे cgl 2019 से जॉब नहीं चाहिए, जानबूझ के अपीयर नहीं हुआ मैं। ठीक है, मैं अपीयर हो जाता इस बार भी जॉब लग जाती, कोई बड़ी दिक्कत नहीं है, क्योंकि मेन टीयर 1 होता है। अगर अब मैं मैथ्स पढ़ा रहा हूँ या इंग्लिश कर रहा हूँ तो वो आराम से कोई दिक्कत होती नहीं है उसमें। इंग्लिश का पेपर आप सभी लोगों को पता है, और टीयर 3 में एवरेज स्कोर सबको मिल ही जाते हैं। जानबूझ के मैं टीयर 3 एग्जामिनेशन में यहाँ पे अपीयर नहीं हूँ, क्योंकि मुझे ब्रेक, चेन को ब्रेक करना था। जो पहले चलता आता ना, 6 बार सिलेक्टेड, 5 बार selected, I don't need that tag. ठीक है, कई बार मुझे इसकी दिक्कतें भी होती हैं, बच्चे कमेंट सेक्शन में पूछते हैं आपने क्या उखाड़ा है, जो लोग नहीं जानते। अब हर वीडियो में तो मैं लिखूंगा नहीं SSC CGL selected, SSC CGL 2017 this job, 2018 this marks, her video में तो ये चीज़ नोट नहीं करूंगा मैं। तो मेरे पास भी काफ़ी लोगों के मैसेज आते हैं कि सर आपने क्या करा है जो आप लोगों को इतना ज्ञान दे रहे हो। लेकिन फिर भी मैं सब चीज़ों को छोड़ते हुए आगे अगर मैं फ्यूचर में टीचिंग का करियर परस्यू करता हूँ तो 4 साल बाद, 5 साल बाद लोग ये भी कहेंगे कि जब तुमने पेपर क्लियर करा उस टाइम तो पेपर आसान आता था, अब भी पेपर मुश्किल आ रहा है, राइट। तो ये सारी चीज़ें चलेंगी, लेकिन मैं सारी चीज़ों को छोड़ते हुए अपना लॉस करते हुए यहाँ पे मैंने चेन को ब्रेक किया है। ठीक है, I didn't appear in SSC CGL 2019 examination, I won't get a job through SSC CGL 2019। ठीक है, और इसके पीछे रीजन ये भी है, कई बार क्या होता है हमारे हाथ में जॉब होती है, हम सोचते हैं चलो कोई नहीं बाद वाली ले लेंगे, बाद वाली ले लेंगे, राइट, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से कई बार सीट खराब भी हो जाती है। कई बार हमने मान लो 2018 से जो जॉब मिली मैं सेटिस्फाई नहीं हुआ, फिर दो cgl 2019 की जॉब मुझे दिखता कि मेरे हाथ में है तो मैं स्विच कर लेता वहाँ से, फिर एक सीट जाती। तो इस चीज़ को भी ब्रेक करना था मुझे, तो फाइनली जानबूझ के मैं टीयर 3 एग्जामिनेशन में यहाँ पे अपीयर नहीं हुआ हूँ। सो आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है मेरी, जो लोग एक अच्छी जॉब में ऑलरेडी जा चुके हैं या फिर कोई और पर्टिकुलर जॉब उन्हें मिलने वाली है, तो जो छोटे लेवल के EXAM है जिससे आपको जॉब नहीं करनी बेसिकली, चाहे एम टी एस एग्जामिनेशन हो, M T S twenty nineteen examination, चाहे C H S L twenty eighteen examination से अगर आपको जॉब नहीं करनी, सी cgl 2017 सिलेक्टेड हो या सी एच एस एल 2017 सिलेक्टेड हो, तो प्लीज़ उनके डी वी अवॉइड करना। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आप नहीं जाओगे तो बाकी किसी और को जो डिजर्विंग कैंडिडेट है उसे सीट मिल जाएगी, राइट। तो अवॉइड करना, आगे प्रोसेस में मत जाना अगर आपको उस पर्टिकुलर EXAM से जॉब नहीं चाहिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे वैसे ही बहुत कम वैकेंसीज हैं और कंपटीशन आपको पता है कितना ज़्यादा है और सेम ही कैंडिडेट हर जगह अपीयर हो रहे हैं। अगर हम बात करें यहाँ पे cgl 2019 के जो हाई स्कोर्स हैं, आप 2018 के हाई स्कोर्स हैं, cgl 2019 के भी हाई स्कोर सारे के सारे वही हैं, क्योंकि अभी cgl 2018 और cgl 2019 बिल्कुल सेम लेवल पे पहुंच चुका है। बस cgl 2018 में फ़र्क क्या है कि टीयर 2 और टीयर 3 का रिजल्ट आ चुका है। cgl 2019 की बात करूँ, यहाँ पे टीयर 2 और टीयर 3 का रिजल्ट अवेटिंग EXAM हो चुका है इनका भी, बाकी सारी चीज़ें सेम हो चुकी हैं, कोई भी EXAM ऐसा नहीं बचा जिसके मार्क्स जुड़ने हैं, राइट। जो मार्क्स आएंगे टीयर 3 तक उससे पता चलेगा कि आपको कौन सी जॉब मिलेगी कौन सी नहीं। तो मैं सभी लोगों से यही रिक्वेस्ट करूंगा, cgl 2018 एस्पिरेंट भी हैं जो हाई स्कोरर्स हैं, अगर उन्हें 18 से अच्छी मिल जाती है तो cgl 2019 का डीवी स्किप करना, राइट। और बाकी जो लोग हैं जो 2017 से अच्छी जॉब पे हैं तो 18 19 का स्किप कर देना, बाकी chsl एग्जामिनेशन को बकसी देना अगर इनसे आपको अच्छी जॉब मिल रही है, राइट। सो एम टी एस और chsl पे थोड़ा सा लाइट रहना, ठीक है। डीवी में मत अपीयर होना अगर आपको जॉब नहीं करनी डेफिनेटली उस EXAM से। आगे बढ़ते हैं, NR REGION की वेबसाइट का इशू चल रहा है कि NR REGION की वेबसाइट ओपन नहीं हो रही। मैं आपको बता देता हूँ सोल्यूशन क्या होगा। जैसे आप अगर कंप्यूटर से जा रहे हो या फिर लैपटॉप से जा रहे हो S S C N R dot net dot in पे, तो कुछ इस तरह का पेज दिखेगा, ठीक है, your connection is not right, ऐसा कुछ समथिंग लिखा हुआ आएगा। तो आपको क्या करना है, सिर्फ एडवांस्ड पे क्लिक करना है। यहाँ पे एडवांस्ड पे क्लिक करने के बाद क्या होगा, कुछ इस तरह से पेज खुल जाएगा पूरा का पूरा, राइट। थोड़ी चीज़ें और दिखने लग जाएंगी। फिर यहाँ पे आप जैसे ही सेकंड कॉलम पे जाओगे तो proceed to S S C N R dot net dot in, ठीक है, इस वाले लिंक पे आपको क्लिक करना है। इस वाले लिंक पे क्लिक करने के बाद हो सकता है साइट फिर दिक्कत करे, साइट ओपन ना हो, लेकिन थोड़ी देर बाद जैसे ही आप रिलोड पे क्लिक करोगे तो 2-4 मिनट का टाइम लगेगा यहाँ पे, क्योंकि साइट बहुत स्लोली काम कर रही है, लेकिन खुल जाएगा 2-4 मिनट के बाद अगर आपका नेट भी ठीक है तो। फिर उसके बाद आपको ये पेज दिख जाएगा। इसमें आपको जिसका भी admit card स्टेटस Download करना है, admit card Download करना है, चाहे वो कांस्टेबल का हो, male female in Delhi police, या है चाहे वो ऐसे स्किल टेस्ट का हो SSC CHSL 2018 या फिर SSC CPO का admit card हो 2020 का, वो सारे आप यहाँ से Download कर पाओगे, ठीक है। इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन आपको क्या करना है, मैंने अगेन बताया है यहाँ पे कि अगर ये वाला पेज आ रहा है तो आपको एडवांस्ड पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको एडवांस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिखेगा proceed to S S C dot N R dot net dot in पे, इस पे जाओगे और उसके बाद आपका पेज ये वाला खुल जाएगा, ठीक है। टाइम थोड़ा लग सकता है, साइट बहुत स्लोली काम कर रहा है। अगर आप मोबाइल से भी जाते हो तब भी ये पेज आप खोल सकते हो।
आप देखोगे सबसे पहले तो ये आएगा this connection is not private, ऐसा कुछ कोई ना कोई मैसेज कुछ भी आ सकता है। फिर आप क्या करोगे, शो डिटेल्स पे क्लिक कर देना। शो डिटेल्स पे क्लिक कर दोगे उसके बाद आपको कुछ ऐसा दिखेगा। फिर उसके बाद फाइनली यहाँ पे देख आपको एक दिख जाएगा विजिट दिस वेबसाइट, ये वाला लिंक दिखेगा, तो इस पर क्लिक कर देना। उसके बाद आपकी वेबसाइट ओपन हो जाएगी मोबाइल में भी, ठीक है। तो मैंने दोनों से ट्राई कर लिया क्योंकि काफ़ी लोगों का बार बार इशू आ रहा था ये, तो ऐसे साइट चल जाएगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी डाल दूंगा NR REGION की डायरेक्ट साइट का, जिससे आप जाके चेक कर सकते हो, ठीक है। अगर कोई दिक्कत आए तो यही स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं। मान लो आपको admit card download करना है, इस पर क्लिक करते हो तो दोबारा यही प्रोसेस होगा, ठीक है। मान लो admit card पे आपने क्लिक करा तो दोबारा से आपको यही पेज दिखेगा कि this site is not secure वाला, कनेक्शन प्राइवेट या फिर साइट इज नॉट सिक्योर। उसके बाद फिर आपको दोबारा क्लिक करना पड़ेगा उस पर विजिट दिस वेबसाइट पे, और फिर आपका ओपन होगा। तो ये दो तीन बार करना पड़ सकता है, लेकिन आपकी साइट खुल जाएगी, आप अपना admit card download कर पाओगे, ठीक है। उसके बाद बाकी आप unacademy पे मुझे फॉलो कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक मिल जाएगा। जो chsl के हार्ड शिफ्ट थे उनका सोल्यूशन मैंने करा दिया था, तो वो सोल्यूशन देख सकते हो अपकमिंग SSC exams के लिए, ठीक है। अगर आपकी तैयारी पूरी हो चुकी है, मेंस दे चुके हो, बाई चांस बहुत अच्छा नहीं गया, आप अगले साल के लिए भी तैयारी करोगे, तो जो chsl की जो डिफिकल्ट शिफ्ट थी उन सबका सोल्यूशन मैंने करा रखा है, बेसिक तरीके से भी और ठीक है शॉर्टेस्ट तरीके से भी। वो दोनों वो सारे की सारी वीडियो आप देख सकते हो, free videos हैं। ऐसे ही CPO 2019 tier 1 के एडवांस मैथ्स के सभी चैप्टर्स के मैंने सोल्यूशन करा दिए थे, उनकी पीडीएफ भी मिल जाएगी, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही है। प्रोफाइल में जाओगे स्पेशल क्लासेस में सारी क्लासेस मिल जाएंगी, और भी बहुत सारी क्लासेस 70 प्लस स्पेशल क्लासेस मिल जाएंगी, जिनसे आप अपनी तैयारी बहुत अच्छे से कर सकते हो। अगर हम बात करें, आप unacademy से अपनी पूरी तैयारी कर सकते हो किसी भी competitive EXAM की, SSC, UPSC, CSC, banking, railway, ठीक है। आपको कोड याद रखना RB10, सो डेट आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए सभी प्लान्स पे। ये मेरा रेफरल कोड है, ठीक है। तो इस कोड को अप्लाई करें अगर unacademy से किसी भी EXAM की तैयारी कर रहे हो। मैं आपको SSC exams के लिए पढ़ाता हूँ क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, राइट। तो उसमें मेरा कंप्लीट कोर्स आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाएगा। बाकी रोज मेरी free वो क्या कहते हैं, रोज लाइव क्लासेस होती हैं 2 से 4। तो अगर unacademy plus के ऑलरेडी मेंबर्स हो, कुछ भी आपको डाउट हो 2 से 4 बजे के बीच में आके आप मुझसे पूछ सकते हो। तो 4 बजे क्लास खत्म होती है तो 3:50 पे आके आप मेरे सेशन को ज्वाइन करके पूछ सकते हो और लाइव क्लासेस अटेंड कर सकते हो। अभी हम ज्योमेट्री पढ़ रहे हैं, वहाँ पे पूरा कोर्स कवर कराया जा रहा है, एक एक करके एक एक सेक्शंस को कवर कर रहे हैं। बाकी रिकॉर्डेड फॉर्म में भी पूरा कोर्स अवेलेबल है, तो रिकॉर्डेड वीडियोज भी आप देख सकते हो चाहो तो कम टाइम में खत्म करने के लिए, ठीक। SSC exams के प्लान्स कुछ इस तरह से RB10 कोड अप्लाई करोगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। This is all about course. और unacademy ऐप इंस्टॉल आपने करी रखी होगी, नहीं कर रखी तो playstore पर जाके ऐप इंस्टॉल कर लेना। SSC exam पे जाके गेट सब्सक्रिप्शन क्लिक करोगे तो SSC exams के आप सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हो। तो यही कुछ चीज़ें बतानी थी। बाकी आप लोगों से अगेन रिक्वेस्ट करूंगा, अगर कोई पर्टिकुलर जॉब नहीं करना चाहते इन फ्यूचर तो उसके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में अपीयर मत होना, जिससे कि बाकी लोगों का यहाँ पे एक जॉब मिल पाए फाइनली, ठीक है। तो फाइनली मैंने तो ब्रेक कर दिया है इस चेन कि मैं आगे नहीं जा रहा cgl 2019 के प्रोसेस में भी, और शायद ही आगे किसी भी EXAM का मैं और कोई फॉर्म भरता भी नहीं हूँ। तो पैटर्न देखने के लिए कभी गया तो गया EXAMS में, लेकिन किसी भी EXAM में मैं अब आगे अपीयर नहीं होऊंगा, ना ही किसी EXAM से जॉब लूंगा। और cgl 18 was the last attempt, right. So bye bye, take care and जय हिंद।